हमारे खास कार्टे में आप सभी का बहुत स्वागत है आपके साथ मैं हूँ नली निपांडे इन दिनों अपने पती से विवाद के चलते पीसे सबसर जोती मौरे सोशल मीडिया पर सुर्कियों में चाही हुई है हर कोई उनके बारे में अपनी राय रख रहा है और आखिर जोती मौरे का इस विवाद पर क्या कहना है निउस जेटी ने जोती मौरे से एक्सलूसिव बाचित करके उनका पक्ष जानना चाहा है कि आखिर इस पूरे विवाद की पिछे की बज़य क्या है जिसमर जोती मौरे ने इस विवाद को अफ्तार और करमचारी का ना बताते हुए विशुद्ध परिवारिक विवाद बता है उन्होंने कहा कि उनके बारे में चाहे जो भी गरत धारणा बनाए उससे उनको फर्क नहीं पड़ता है न्यूस 18 से बाचियत के दरा जोती मौरे भावुक भी हो गई सुनिये लोगों ने इस पुरे इंसिडेंट पर कुछ भी नहीं चलाया है जैसे मतलब वह तो मैं यह जाना चाहता हूँ कि हम पब्लिक कोई यह नोटिस देना चाहते हैं या पब्लिक को बताना चाहते हैं कि बींगे SDM या being a officer जो चीज़ें आपके बारे में गलत तरीके से बता ही जा रहेंगे what's the facts जिनको की कोई साम में नहीं रखना चाहता उसमें कई लोग आपके बारे में कुछ कह रहे हैं कई लोग कुछ कह रहे हैं मैं हमने भी recite किया हमारी tutorial meeting में कि जो भी right चीज़ें हैं वो कम से कम public के बीच में आनी चाहिए क्या पूछना चाहते है right चीज़ें क्या हैं नहीं क्या ये जो आपके जो आलोग हैं जिनके साथ आपके शादी हुई सारी चीज़ें हुई वो dispute कैसे शुरू हुआ मतलब कि आपको कब इस बात का पता चला कि वाकई में इस तरीके से वो एक सफाई कर्मी है पहले मैं क्लियर कर दूँ इशू सफाई कर्मी या मेरे SDM होने का नहीं इशू हजबन वाइब का है बस मुझे उनके सफाई कर्मी होने से कोई problem नहीं है अचा ठीक है आपके सफाई उनके सफाई कर्मी होने से problem नहीं है तो जब आपकी शादी हुई दो बच्चियां पैदा हो गई या सारी चीजे होई आपकी तरफ से कहा जा रहा है सोशल मीडिया में कि आपको ये पता नहीं था कि वो सफाई कर्मी है आपको दोके में रखा हो गया then I accepted बाकी चीजे बस मुझे उनके सफाई कर्मी होने से मतलब नहीं है वो जो भी था उन्होंने जूट बोलके शादी किया मुझे बार ने पता जला doesn't matter अचा अब अब जब इस तरीके से market में जो चीजें चल रहे हैं आपके बारे में या उनके बारे में जो चीजे नहीं तो आपकी आलूग से कोई बात हुई है इस दौरान जिस तरह की चीजें आई है आपके बारे में रोने जिस तरह की चीजें कहा है नई नबीत नदूद मढ़ enough इस बारे में नहीं बात नहीं चोड़ी मुझे कहानीं नहीं है अच्छा इतना सिर्फ क्लियर बता दीजे कि ये जो कहा जा रहा है कि कैनम में आपकी 2010 में शादी होगी लेकिन उसके बात भी आलोग जो है वो हस्बेंड के तौर पर कॉपरेट नहीं कर रहे थे आपको इस तरह की बाते भी है हलो वैने यह नहीं कहा है तो मेडम रिष्टे खराब कैसे हुए मतलब क्यों पति पादी के रिष्टे खराब कर सकते हैं रिष्टे खराब कभिए आप किसी घर में गुसके देखना चाहते हैं कि कैसे हस्बेंड वाइप कैसे रह रहे है ने नी हम यह नहीं कह रहे हैं यह कह रहे हम आप में सफाई करमी कारन नहीं है तो या करन था क्या आप लोगों के रिश्टे का। मज़ाग की चीज़ नहीं है लेकिन अगर आगर वो कह रहे हैं कि उन्होंने आपको पढ़ाई में हेल्प की है और नहीं की है अभीसली हस्बेंट वाइफ है तो इंग्डूस्ट्रे का सायोग ही करेंगे भाई पर सायोग करने का मतलब यह नहीं है कि एक इंसान उस पत पर चला गया तो तुम उसे हमेशा टॉंट करोगे प्रताडित करोगे मेंटल टॉर्चर करोगे तो यह जो सिलसला था जब आपने अभी इतना भी यह मेंटर कोर्ट में आ गया है लेकिन जो चीज़ें परिवार के बीच में जो चीज़ें आपके बीच खराब हुई हम उन पर बात नहीं कर रहे हैं हमारा सिर्फ यह कहना है कि सोशल मीडिया में जो आपके बारे में कहा जा रहा है जो तमाम तरह की चीज़ें जोती मौरिया को ले करके करी जा रही है क्या ये सारी चीज़ों में सच्चा ही है तो अब आप फाइनली तलाग चाह रही है और चाह रही है आलोग से अलक होना अब तो कोड़ डिसाइड करेगा ना आप तो साथ नहीं रहना आप साथ नहीं रहना चाहिए मैंने बोल दिया मेरा मैट्रिमेरियल केस पैसे पेंडिंग में आलोग की स्टेटमेंट के पहले से है आपको दूख नहीं हो रहा इतनी सारी चीज़ेंश आपके बारे में चल रही हैं आप बताये अपने अनुह से क्या थरा की आगर अगर आपके बारे में किसी तरह की चीज़ें सुशल मीडिया में आ रही है को आदमी कुछ दो लगता है wiem मुझे सोचल मेडिया से मतलब नहीं है बट आलोप ने जिस तरह से हमारे 12 साल के रिष्टे को पब्लीक ली तारतार किया है देखिए कितना भी रिष्टा खराब हो जाता है इंसान अलग होने के लिए लीगली मैं तो प्रॉसीड प्रॉसेस कर दी थी बट उन्होंने ठोड़